How to download window 11 latest theme. अगर आप विंडो 11 का यूज करते हैं और आप उसके लिए लेटेस्ट थीम डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक से जुड़ा है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह विंडो 11 के अंदर लेटेस्ट थीम को बहुत ही आराम से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। जैसा कि आप सभी को मालूम है, विंडो 11 हम लोगों के बीच आ चुकी है और काफ़ी लोग इसका यूज भी कर रहे हैं और काफ़ी लोग चाहते हैं कि जो उसकी बाय डिफ़ॉल्ट थीम होती है उस पर वो कोई और थीम ऐड कर सके। तो देखिए, आपको यहाँ पर साइड क्लिक करना है, इसके बाद इस वाले ऑप्शन में जाना है तो आपके सामने थीम का ऑप्शन ओपन हो जाता है। बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ काफ़ी सारी थीम देखने को मिलती है। जब आप यहाँ थीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपको फिलहाल यही थीम देखने को मिलती है। आप इनमें से किसी भी थीम का यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसमें और भी थीम डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ ब्राउज थीम का एक ऑप्शन मिलता है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो माइक्रोसॉफ्ट का app store है वो ओपन हो जाता है और इसी के माध्यम से आप थीम को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ मेरे सामने देखिए app store के अंदर थीम वाला ऑप्शन ओपन हो चुका है। यहाँ आपको काफ़ी सारी थीम देखने को मिलती है, आप इनमें से किसी भी थीम का यूज कर सकते हैं। और ये देखिए सारी की सारी थीम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ आपको कोई भी अमाउंट पे नहीं करना है। तो सपोज करिए इसमें से फ़िलहाल हम कोई एक थीम, जो ये फर्स्ट वाली थीम है, हम इसे ही इंस्टॉल करके देखते हैं। जब आप इस पर क्लिक करते हो देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। इसको आप जूम करके भी देख सकते हैं, पूरा इन्होंने इसके जो वॉलपेपर हैं वो भी हम दिखा रखे हैं। तो अगर आप इसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ गेट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ थोड़ा सा वेट करना होगा और यहाँ देखिए डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो चुकी है। तो जो भी आपकी नेट की स्पीड होगी उसी के अनुसार आपका यहाँ जो डाउनलोडिंग का टाइम है वो लगने वाला है। तो यहाँ ये थीम मेरी डाउनलोड हो चुकी है। अब मैं इसको यहाँ से ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए ये थीम यहाँ ऑटोमेटिकली आ चुकी है। फिलहाल इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ, इसको भी मिनिमाइज कर देता हूँ। तो ये वाली थीम हमारी है, इसको हम डबल क्लिक करते हैं। यहाँ से मैं इसको ऐसे डबल क्लिक करता हूँ और देखिए जो पीछे की थीम है हमारी यहाँ चेंज हो चुकी है। हमारा जो ये टास्क बार है ये भी चेंज हो चुका है। अगर मैं अपनी विंडो ओपन करूँगा तो ये बाय डिफ़ॉल्ट वैसे ही जैसे मैंने सेट कर रखा था, लेकिन यहाँ जो हमारी थीम है यहाँ चेंज हो चुकी है और जो हमारा वॉलपेपर था वो भी यहाँ चेंज हो चुका है। अगर आप कोई और थीम डाउनलोड करना चाहते हैं तो नॉर्मल आपको यहाँ इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना और देन आपके सामने फिर से यही ऑप्शन आता है। आप यहाँ से अपनी पसंद की कोई भी थीम डाउनलोड कर सकते हैं। और कस्टमाइज करने के लिए नॉर्मल आपको यहाँ कस्टमाइज का ऑप्शन मिल जाता है। अभी देखिए फ़िलहाल ये जो मेरे इसका कलर है वो भी चेंज हो चुका है, पीछे का बैकग्राउंड चेंज है। फिलहाल हम इसको अपना ओपन करके देखते हैं।
यहाँ से ये भी चेंज हो चुका है। पहले ये पूरा वाइट था तो थोड़ा इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो चेंज हुआ है। तो यहाँ देखिए आपको और भी यहाँ कस्टमाइज के ऑप्शन मिल जाते हैं, आप अपने अनुसार इस थीम को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। जब आप यहाँ बैक आएंगे, बैक आने के बाद आपको यहाँ कलर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं। इस वाले ऑप्शन में क्लिक करके आप अपने अनुसार कोई भी कलर इसमें सेट कर सकते हैं, ठीक उसी तरह जिस तरह आप अपनी नॉर्मल थीम के अंदर करते हैं। तो फिलहाल यहाँ से मैं बैक आके अपनी वही थीम यहाँ से लगा लेता हूँ जो मैंने यहाँ स्टार्टिंग में लगा रखी थी। तो यहाँ से देखिए इसको मैंने थीम को सिलेक्ट कर लिया है। अब मेरी वही थीम आ चुकी है जो मैंने स्टार्टिंग में लगा रखी थी। तो आप इस तरह बहुत ही आराम से विंडो 11 के अंदर अपनी पसंद की किसी भी थीम को डाउनलोड कर सकते हैं और उसका यूज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं।